श्री गनेशा या नमाहा नमस्कार दोस्तो दोस्तो ये राशी फल चंद्रा राशी पर आधरित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चढ़ाव आते है वो चंद्रमा की स्थिती ले कर आती है इस वज़े से चंद्रमा की पोजीशन हमारे रोज के जीवन को बह नाम ला रहे है दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में पराक्रम स्थान से गोचर करेंगे यानि चंद्रमा थर्ड हाउस में रहेंगे जो आपके पराक्रम में बडुतरी करने वाला है जी हाँ इस समय में आप स्वस्तर होगे और मस्तर होगे बिमारियों से आप चोटी चोटी यात्राएं से करते हैं यानि उन्हें व्यापार करने के लिए चोटी चोटी यात्राएं करनी पड़ती हैं इस समय में यात्राएं होने के योग बन रहे हैं खास करके चोटी यात्राएं आपको लापकारी सिद्ध होगी चंद्रमा इस दिन नवम भाव को पढ़ सकती है, व्यापारियों को इस समय में निवेश करने से लाब होने वाला है, इस समय में निवेश करने से अच्छा लाब होने की संभावना रहेगी, इस समय में अगर आपके छोटे भाई बहन हैं, तो उनके साथ आपके रिष्टे और अच्छे बनेंगे, अगर स्टूडंस जितना अधिक परिश्रम करेंगे उतने अच्छे रिजल्ट्स लापाएगे जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा स्टूडंस के लिए समय वैसे वैसे अच्छा होता जाएगा स्टूडंस को इस समय में कोई बड़ा परिवर्तन नहीं करना चाहिए अगर पर्सनल रिष्टे आने की इस समय में समभावना रहेगी समय का अच्छा उपयोग जरूर करें इस दिन हरे रंग का इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित ह लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परियनाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मारगदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छ रहेगा